Hello everyone, welcome back. तो आज market down चला गया और सब लोग वही सर्च कर रहे हैं कि why the market is down today. तो market दो तीन रीजन के लिए डाउन गया है और करेक्शन लेना ही था। market का नेचर ही ऐसे ही है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। देखो आज निफ्टी का हम देखेंगे तो ये देख पा रहे हो आज लगभग दो परसेंट निफ्टी, इतना बड़ा, बहुत दिन बाद इतना कि दो परसेंट नीचे एक साथ चला जाए, ऐसे देख रहे हो ये निफ्टी, ठीक है। तो ये दो परसेंट गया, चार सौ साठ पॉइंट नीचे चला गया। और ये देखो आज इक्कीस हज़ार पाँच सौ फाइव सेवेंटी वन पे क्लोज हुआ है। तो पाँच साल में पैटर्न देखेंगे तो आपको हर कोई ऐसे बताता है कि देखो पाँच साल में लगभग आपको दोगुना कर दिया है। तो ये नेचर है, मतलब ultimately high low high low. आप एक महीना भी देखो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होके सिक्स मंथ्स का भी देखो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होके ये फाइनली अल्टीमेटली हाई ही उसका हिस्ट्री यही बताता है कि हर पाँच साल में ऑलमोस्ट डबल और इससे ज़्यादा भी रिटर्न दिया है। तो उसमें कोई घबराने का बात नहीं, पूरा ऑल टाइम हाई पे चला गया था। ये बाईस हज़ार एक सौ चौबीस ऑल टाइम हाई पहुंच गया था। तो अभी करेक्शन लेने का टाइम है, कुछ करेक्शन लेगा और भी थोड़ा करेक्शन भी ले सकता है, तो इसमें घबराने का नहीं है। तो आज निफ्टी का देख रहे हो जैसे 400.2 परसेंट नीचे गया, ऐसे ही सेंसेक्स भी नीचे गया ऑलमोस्ट दो परसेंट, सोलह सौ पॉइंट सेंसेक्स आज नीचे चला गया, ठीक है, सोलह सौ परसेंट सेंसेक्स जैसे नीचे गया। तो ये देख सकते हो, है ना, सोलह सौ पॉइंट नीचे चला गया सेंसेक्स। तो इसका रीजन क्या है? मेजर रीजन जो है आज बैंक सेक्टर। कल एच डी एफ सी का रिजल्ट है और रिजल्ट के बाद अमेरिकन बाजार में रात को ही ये हिंट दे दिया था कि सात आठ आठ percent H D F C A D R जैसे नीचे गया, तभी एक हिंट दे दिया था कि कल इंडियन market गिरने वाला है। तो अनलेस कुछ F I I D I कोई ह्यूज बाइंग ना हो तब ये market गिरने वाला है। तो ये देखो पूरा बैंक सेक्टर, स्टेट बैंक दो परसेंट के आसपास, one point six, I C I C I bank तीन परसेंट, ठीक है। आप कोटक महिंद्रा देखो चार परसेंट के आसपास। तो सारे बैंक आज गिरा है। और सबसे मेजर जो, जो H D F C bank almost eight percent, इतना मेजर बैंक होके और कल प्रॉफिट जैसे बैंक का रिजल्ट आया वो इन्वेस्टर को इतना आ, मतलब सेटिस्फाई नहीं किया और जो भी है इन्वेस्टर सेलिंग किए उसमें, तो सेल होने से तो market गिरेगा। और आप देखो निफ्टी इंडेक्स फंड में ये एन एस सी का डाटा दिखा रहा हूँ, उनतीस दिसंबर का ये डाटा देखो, तो HDFC Bank का कितना परसेंटेज देखो, HDFC Bank का परसेंटेज आप देखो, उससे आपको पता चल जाएगा कि एक जब एट परसेंट गिरता है HDFC Bank तो कितना इम्पैक्ट डालेगा निफ्टी के ऊपर। Thirteen point five two percent weightage है निफ्टी फिफ्टी का, इसका HDFC Bank का वेटेज है। उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्री नाइन परसेंट वेटेज है, आईसीआईसीआई बैंक सात परसेंट है, तो आईसीआईसीआई भी गिरा। बैंक सेक्टर पूरा ही आज नेगेटिव में रहा। तो एक्सिस बैंक आप देख लो, एक्सिस बैंक 3.22 परसेंट उसका वेटेज है, तो एक्सिस भी आज लगभग 3.43 परसेंट गिरा। तो ऑब्वियसली ये हैवी वेटेज जो स्टॉक्स है वो जब गिरते हैं तो मार्केट को पूरा मार्केट गिरेगा। और देखो मार्केट गिरने का यही है कि ये फाइनेंस सेक्टर मतलब एचडीएफसी बहुत सारा जगह पे इन्वेस्ट करके रखा है, इट्स ए ह्यूज राइट। ये पूरा जब भी ये एक दो परसेंट गिरेगा मतलब बहुत सारा और डिफरेंट सेक्टर को इम्पैक्ट डालेगा। तो इसीलिए अल्टीमेटली बहुत सारा आज कंपनी नेगेटिव में रहा। आ, लेकिन आज एक ही चीज़ आईआरएफसी अपना आम, वही पॉजिटिव बनाया, आईआरएफसी आज फिर से ऊपर भागा, फिर भी पाँच परसेंट आज आईआरएफसी इतना नेगेटिव मार्केट में भी आईआरएफसी आज ऊपर भागा। और आज आरवीएनएल ने फिर से आज बढ़िया सा परफॉर्मेंस दिया। आरवीएनएल फिर से आज देख रहे हो नौ परसेंट दस परसेंट के आसपास आरवीएनएल, ये नेगेटिव मार्केट में आरवीएनएल इतना रिटर्न्स दिया। तो ये है कि कुछ कुछ स्टॉक्स जो लोगों को पसंद आ रहा है, स्पेशली रेलवे सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ रहा है और लोग इसमें हेवीली इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो इसीलिए ये सेक्टर में काफ़ी share price ऊपर जाने को देखने को मिला। और आईटी सेक्टर भी आज आ, कल विप्रो यूएस मार्केट में आ, उसका कल गिरावट देखने को मिला था, तो आज भी इधर इंडियन मार्केट में भी ये सब प्रेशर में रहा आईटी स्टॉक्स। तो आईटी स्टॉक्स भले ही बहुत ये तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में कल गया था, आठ परसेंट डाउन हुआ था एडीआर, और इंडियन में आज इंडिया इंडिया में आज बहुत ज़्यादा गिरा नहीं, लेकिन कल यूएस मार्केट में बहुत ये नेगेटिव में था। तो इसीलिए इम्पैक्ट बैंक सेक्टर में आज बहुत ज़बरदस्त आया और इसीलिए मार्केट को नीचे ले गया। तो ये बॉटम है क्या? बॉटम और मैं भी और थोड़ा करेक्शन लेगा, लेकिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स तो बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट, पर मैं भी वो जो क्वार्टर टू क्वार्टर लोग पता नहीं और भी एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो ये सेलिंग उसमें आया। तो ये टेम्पोररी है, जो पोजीशन लेना चाहता है तो भी वो प्लान कर सकता है। You can discuss with your financial adviser कि ये पॉइंट में आप ऐड करना चाहोगे आ, ये सब स्टॉक्स और नहीं। आ, तो तो यही था। आ, मैं भी और थोड़ा करेक्शन भी ले ले, आप वेट कर सकते हो, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye bye, will discuss with a new topic. Thank you for watching, see you in the next video.